साथियो जब प्रबंधन की बात हो रही है तो मैं आज चत्रपती सिवाजी महाराज को भी याद करूँगा चत्रपती सिवाजी महाराज की वीर्ता के साथ ही उनकी गवर्नेंस और उनके प्रबंध कौशल से भी बहुत कुछ सिखने को मिलता है विशेशकर जल प्रबंधन और नव सेना को लेकर चत्रपती सिवाजी महाराज ने जो कार्य किये वो आज भी भारतिय इतिहास का गवर भढ़ाते हैं उनके बनाए जल दूर्ग इतनी सताब्दियों बाद भी समंदर के बीच में आज भी शान से खड़े हैं इस महने की शुरुवात में ही छत्रपती सिवाजी महाराज के राज्या विशेक के 350 वर्ष पूरे हुए हैं इस अउसर को एक बड़े पर्व की रूप में मनाया जा रहा है इस दोरान महाराज के राइगर केले में इस से जुड़े भव्य कारखमों का आयोजन किया गया मुझे आध है कई वर्ष पहले 2014 में मुझे राइगर जाने उस पवित्र भूमी को नमन करने का सौभाग्य मिला था यह हम सब का कर्तब है कि उस आउसर पर हम छत्रपदेश सिवाज महाराज के प्रमंद काउशल को जाने उनसे सीखे इससे हमारे भीतर हमारी विरासत पर घर्व का बोध भी जगेगा और बविश के लिए कर्तब्यों की प्रेणा भी मिलेगी